मुदी सरकार में मंत्री बनने वाले नामों में एक नाम आरा लोग सभासीच से नवनिर्वाचित सांसर आरके सिंग का भी है इनका पूरा नाम राजकुमार सिंग है नौकरशार से राजनेता बने 1975 बैच के आईएस अधिकारी राजकुमार सिंग मूल रूप से सुपोल जिले के रहने वाले हैं वैसे पटना में भी इनका अपना घर है राजकुमार सिंग की साधी भोजबूर जिले के गाजीपुर गाउं में शीला सिंग के साथ हुई है बिहार सरकार में कई महत्व बूर्ण पदों पर एवं कई जिलों के जिला अधिकारी के पदों पर राज चुके हैं बात इनके सियासी सफर की करें तो देश के ग्रीस अचीव के पद से अवकाश ग्रहन करने के उपराथ बाजबा से टिकट पर पहली बार आरा संसद्यशेत्र से वर्ष 2014 में सांसद चुने गए लालू सरकार में वर्ष 1990 में समस्ति पुर्ग में डीम के पद पर रहते हुए बाजबानेता लाल कृष्णा अडवानी के रत को रोक कर सुर्खियों में आये थे वर्ष 2019 के लोग सबा चुनाव में दूसरी बार भाजबा प्रत्याशी बनाए गए और शांदार जीत दर्ज की विनरेंद्र मोदी की सरकार में केंद्रिय उर्जाराज्य मंत्री बने अपने संसदिय कारेखाल में राजकुमार सिंग ने विकास के कई बड़े आयाम को भी गढ़ा है राजकुमार सिंग ने वर्ष 1973 में सेंट स्टीफन कॉलेज दिली विश्व विद्याले से अंग्रेजी में सना तक की थी अपनिय वर्ष में मगद विश्व विद्याले से अंग डिग्री बराप्त की थी इस य से पूर्व उनेसोची असी में र-वी-वी निदर्लैंड से मैनेजमेंट में डिपलोमा की डिग्री पराप्त की थी औरहाल, आरके सिंगर केंद्रिय काबिनेट में शामिल हो गए हैं, ऐसे में देखना होगा कि प्रदान मंत्री उन्हें कौन से दिम्मदारी देते हैं?